हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल सिने BOX OFFICE पे। तो दोस्तों, योद्धा के पहले गाने ZINDGI TERE NAAM and the crew का जो टीजर आया है उस पर हम बात करने वाले हैं in this video and I rate both of things. यहाँ पे क्रू का टीजर के बारे में भी बात करेंगे, उसको भी रेट करूंगा and of this song of Yodha of course इस पर भी हम आना चाहेंगे। सबसे पहले बात करेंगे टीजर के बारे में। टीजर बहुत ही वाहियात लगा मुझे द क्रू का, कुछ खासा एक्साइट किया नहीं। यहाँ पे तीन आज़ाद लड़कियों की कहानियाँ हैं। यहाँ पे बस अंतर इतना है कि यहाँ पे वीरे दी वेडिंग में थोड़ा अलग प्लॉट लिया था, यहाँ पे थोड़ा डिफरेंट लिया है, थोड़ा अलग लिया है, लेकिन बस समझ जाओ कॉमन चीज़ें हैं। तीन आज़ाद लड़कियों की कहानियाँ हैं, तीन लड़कियों की ज़िंदगी को दिखाया जाता है जो कि एयर होस्टेस हैं एंड बेबाक लड़कियाँ हैं, खुले विचारों वाली लड़कियाँ हैं, आज़ाद लड़कियाँ हैं। एंड इस टाइप की जो कहानियाँ हैं ये एक वर्ग की ऑडियंस को थोड़ा अट्रैक्ट करती, लेकिन एक वर्ग की ऑडियंस रहती जिनमें से जिसका एक हिस्सा मैं भी हूँ, जिनको ऐसी जो कहानियाँ रहती हैं पचकानी लगती हैं, वाहियात लगती हैं एंड थोड़ा वल्गर लगती हैं। And I am not excited for this project and I am even I want to watch this project. अगर ये आता भी है तो मैं इसको नहीं देखने वाला हूँ। एंड इस टाइप की जो कहानियाँ रहती हैं मुझे अट्रैक्ट नहीं करती हैं। So I will give this teaser zero out of five. अब बात करते हैं योद्धा के गाने, योद्धा के फर्स्ट सॉन्ग के बारे में, ZINDGI TERE NAAM के बारे में। देखो यार, राशि खन्ना की बात करूं तो राशि खन्ना इससे पहले वेब सीरीज में दिख चुकी है, फर्जी। फर्जी में कमाल का काम उस बंदी ने किया था। मैंने उसकी कुछ साउथ की फिल्में देखी हैं। देयर वाज अ टाइम जब she was my Telugu crush, there was a time. लेकिन उस बंदी ने थोड़ा सा यहाँ पे जो है ध्यान नहीं दिया खुद पे, थोड़ा यहाँ पे। बाकी देयर वाज अ टाइम जब वो बहुत ही ज़्यादा हॉट लगती थी, हालांकि अभी क्यूट लगती है वो बंदी। एंड uh, यहाँ पे फर्जी में उसका कैरेक्टर काफ़ी पसंद किया गया। आफ्टर that uh, uh, उसने जो है उससे पहले शायद रुद्र नाम का वेब सीरीज़ भी किया था, वो भी, उसमें भी उसका किरदार काफ़ी पसंद किया गया था। Now she is coming with Sidharth Malhotra. अब देखो यार, एक रोमांटिक गाने में लोकेशंस जितना मैटर नहीं करते ना, उससे ज़्यादा मैटर करता है moment between hero and heroine, उनके बीच का रोमांटिक केमिस्ट्री एंड किस तरीके से उसको पोर्ट्रे किया गया है, किस तरीके से शो किया गया है, वो इस गाने की सबसे बड़ी खूबसूरती है। यहाँ पे दोनों की जो रोमांटिक केमिस्ट्री है यहाँ पे सिद्धार्थ एंड राशि खन्ना की इस गाने में, it is looking very good, काफ़ी अच्छा लग रहा है। ये चीज़ यहाँ पे एक फिल्म आया कृति सनोन का लास्ट, उनमें हीरो हीरोइन के बीच की जो केमिस्ट्री वो मिसिंग है अनफॉर्चुनेटली, लेकिन here we can watch the beautiful chemistry of this pairing. काफ़ी अच्छा लग रहा है, काफ़ी खूबसूरत लगी मुझे यहाँ पे राशि खन्ना। एक सीन में तो यार वाकई फिर से क्रश हो गया था, काफ़ी खूबसूरत लगी थी एक सीन में यहाँ पे गाने के एक पार्ट में। सिद्धार्थ मल्होत्रा बंदा नेचुरल एक्टिंग कर रहा है भाई, यहाँ पे ऐसा नहीं, देखो बहुत से लोग बोलेंगे कि यार क्या है, मैं आपको बताऊं नेचुरल एक्टिंग करना भी बहुत बड़ी बात है।
साउथ में तो चलता है ओवर द टॉप, हकीकत में आ, साउथ में दिखाया जाता है कि एक बंदा सौ को पीट के आ जाता है, हकीकत में दो तीन सामने आ जाए तो खेल खत्म। यहाँ पे नेचुरल एक्टिंग करना चाहिए। बॉलीवुड की एक चीज़ मुझे काफ़ी अच्छी लगती है कि वो लोग नेचुरल तरीके से प्रेजेंट करते हैं। SIDHARTH MALHOTRA, शेरशाह, उसका सब काम मुझे सबसे ज़्यादा पसंद इसलिए भी आया क्योंकि उसने वाकई दिखाई कि हाँ वाकई फौजी लोग ऐसा रहते हैं, उसने नेचुरल किया। ऐसा हीरोइज्म से भरपूर नहीं साउथ में जैसा चलता है, हाँ एरोगेंस, बकचोदी मचाना, ये नहीं चलता भाई। यहाँ पे उसने जो काम किया सिद्धार्थ, हाँ गालियाँ देते हैं भाई, लेकिन साउथ में थोड़ा ओवर द टॉप चलता है, बॉलीवुड में नेचुरल दिखाया जाता है। एक फौजी कैसा होता है, एक कॉप कैसा होता है, एक कमांडो कैसा होता है, वो नेचुरल एक्टिंग कर रहा है SIDHARTH MALHOTRA। एक एजेंट कैसा होता है, वो नेचुरल एक्टिंग कर रहा है, वो मुझे अच्छा लगता है यहाँ पे SIDHARTH MALHOTRA का। एंड इसमें भी गाने में भी काफ़ी अच्छा लगा, नेचुरल चीज़ें किया उसने, कुछ ओवर करने की कोशिश नहीं किया, कुछ ऐसा नहीं कि अपने मन से कुछ करने की कोशिश किया, अच्छा किया, जैसा करना चाहिए वैसा किया। एंड गाना मुझे काफ़ी अच्छा लगा, दोनों के बीच के मूवमेंट अच्छे लगे। एंड पहली बात विशाल मिश्रा की आवाज़, विशाल मिश्रा की आवाज़ वाकई काफ़ी अच्छी लगती है, काफ़ी खूबसूरत आवाज़ के मालिक हैं। एंड I think, uh, यहाँ पे, uh, उनके जो दो गाने हैं यार, पहली बात तो पहला गाना जो आया था कबीर सिंह का कैसे हुआ, वो दो साल तक मैंने कंटिन्यू सुना था, समझ रहे हो। एंड अभी पहले भी मैं लगभग चार महीने से लूप में वो गाना, चार महीने से, समझ रहे हो, चार महीना नहीं तीन महीना हुआ, फोर्थ तो <laughs> is running, uh, is gonna be run. यहाँ पे कुल मिलाकर के ऐसा है कि विशाल काफ़ी खूबसूरत आवाज़ के मालिक हैं, उनकी आवाज़ सुनने में काफ़ी अच्छी लगती है। कुछ गाने तो बहुत अंडररेटेड है जो आपने सुने नहीं, वो बंदा काफ़ी कमाल का गा-, गाता है गाना। एंड, uh, ये गाना भी मुझे काफ़ी अच्छा लगा, उसकी वॉइस अच्छी लगी। एंड सबसे ज़्यादा खास जो मुझे लगा वो यहाँ पे the presentation of the pairing जो कि यहाँ पे देखने को मिली इस गाने में, काफ़ी खूबसूरत मूवमेंट्स दिखाई दिए। एंड, uh, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है एक लव सॉन्ग में, ठीक है। एंड वो मुझे काफ़ी अच्छा लगा, कोई वल्गर सीन देखने को मिला नहीं जैसा आजकल लव स्टोरी में चल रहा है, घपा घप घपा घप, ये नहीं मिला भाई। Natural and beautiful scenes and, uh, बिल्कुल दिल को छू लेने वाली पेयरिंग यहाँ पे लग रही है ये। एंड, uh, इसको मैं अगर रेट करूँ गाने को तो फोर स्टार दूंगा मैं आउट ऑफ फाइव। एंड, uh, बाकी यार थोड़ा प्रमोट करने की कोशिश करो फिल्म को, ताकि at least we could expect कि ये फिल्म एक रिस्पेक्टेड स्टार्ट ले। अभी हाइप फिल्म का कुछ समझ नहीं आ रहा है, तो आपको थोड़ा यहाँ पे प्रमोट करने की जरूरत रहेगी ताकि फिल्म एक रिस्पेक्टेड स्टार्ट ले। तो फिलहाल वीडियो में बदलूंगा दोस्तों, होप आप सभी को वीडियो पसंद आया। पसंद आया लाइक कर देना वीडियो को। मिलता हूँ दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में।